हेलो दोस्तों, आज मेरे किचन में बनने वाली है एक स्पेशल सी रेसिपी जो आपको आने वाली है बेहद पसंद। अगर मेरा वीडियो पसंद आएगा तो इसे लाइक शेयर करना ना भूलें और मेरे चैनल पे अगर पहली बार आए हों तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो आइए शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए चाहिए होगा चावल का आटा। चावल का आटा मैंने यहाँ डेढ़ कप लिया है। अब इसमें ऐड करना है आधा कप बेसन, यानी कि डेढ़ कप चावल का आटा और आधा कप बेसन। इसी रेशियो का इस्तेमाल करके आपको ये रेसिपी तैयार करनी होगी। आपके पास एक और चॉइस भी है, अगर आप चावल के आटा नहीं इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आप मैदे का भी यहाँ इस्तेमाल कर सकते हैं या पूरी तरह से बेसन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मतलब कि सभी से आप ये रेसिपी तैयार कर सकते हैं। कोई ज़रूरी नहीं है कि आप चावल के आटे का ही इस्तेमाल करें, बस इसके टेस्ट में थोड़ा सा अंतर आ जाएगा। आप जैसे चावल के आटे का इस्तेमाल कर रहे हैं वैसे उसका टेस्ट कुछ अलग होगा। अगर आप बेसन का इस्तेमाल कर रहे हैं तो उसका टेस्ट अलग होगा और अगर आप मैदे का इस्तेमाल कर रहे हैं तो उसका टेस्ट कुछ और होगा, लेकिन तीनों ही सिचुएशन में टेस्ट अच्छा होगा। अब इसमें हमें चुटकी भर नमक को ऐड कर देना है, ज़्यादा नमक नहीं, बस चुटकी भर ऐड करना है। अब थोड़ा-थोड़ा पानी इसमें ऐड करिए और इसे मिक्स करिए। इसका एक स्मूथ पेस्ट तैयार कर लीजिए। तो हमें बैटर को ना पतला करना है ना ही ज़्यादा मोटा करना है। चावल का आटा है तो ये थोड़ा सा फूलेगा पर ज़्यादा पतला नहीं करना है। अब इसे पाँच से सात मिनट के लिए इसे रेस्ट करने के लिए रख देंगे। तब तक आगे की तैयारी कर लेते हैं। मेरे पास इस तरह की प्लास्टिक का बॉक्स है। ये वो फूड बैग है जिनमें हम होटल से या ढाबे से दाल या सब्जी या छोले वगैरह मंगाते हैं। तो ज़रूरी नहीं कि आप ये ही बॉक्स का इस्तेमाल करें, आपके पास इस तरह की कोई भी खाली बॉक्स होगी तो आप उसका यूज कर सकते हैं इस रेसिपी के लिए। अब हम इस तरह की कील या बड़ी वाली सुई का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बस इसे आपको गैस पे गरम करना है और इस तरीके से छोटे-छोटे होल कर देना है। तो देखिए, आपको होल ज़्यादा नज़दीक में नहीं करनी है, इस तरह से गैप दे के करनी है। तो देखा आपने, इस तरीके से छोटे-छोटे जुगाड़ लगाकर आप अपने कितने ही काम निकाल सकते हैं। तो इसे इस तरह से तैयार करके हम साइड में रख लेते हैं और यहाँ हमारा बैटर तैयार हो चुका है, वह फूल चुका है। इसमें हमें खाने का सोडा दो पिंच ऐड करना है। बैटर हमारा थोड़ा सा ठीक हो गया है तो अब इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और वापस से इसी कंसिस्टेंसी में ला देना है। तो पानी ऐड करके अच्छे से इसे मिक्स करें। तो अब आपको बैटर को चेक कर लेना है। तो आप इस चेक करने के लिए एक चम्मच का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपके चम्मच पर इस तरह के लाइन अच्छे से ड्रॉ हो जा रही है, अगर आपके चम्मच पर कोटिंग हो जा रही है, तो यानी कि आपका बैटर बिल्कुल परफेक्ट है, तैयार है। तो इस तरह से आपको बैटर तैयार कर लेना होगा।
अब आपको इस बैटर में फूड कलर ऐड करना है। ये ऑप्शनल है, अगर आप इसे ऐड नहीं करना चाहते हैं तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। अगर आप इसे ऐड करना चाहते हैं तो इस तरह से आप कई तरह के कलर इसमें फूड कलर ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे एक ही कलर का फूड कलर इस्तेमाल कर रही हूँ। अब इस बैटर को एक ग्लास में ट्रांसफ़र कर लेते हैं, इससे हमें आसानी होगी इस रेसिपी को बनाने में। तो इसे बनाने के लिए मैंने गैस पे कढ़ाई रख दी है और इसमें रिफाइंड ऑयल यूज़ किया है। आप चाहें तो देसी घी में इसे बना सकते हैं। आपको यहाँ सरसों तेल का इस्तेमाल नहीं करना है, आप इसे रिफाइंड ऑयल या देसी घी में बना सकते हैं। तो अब बैटर को इसमें हमें डालना है और इस तरीके से थोड़ा-थोड़ा हिलाते जाना है। तो आप समझ गए ना, ये कंटेनर यहाँ झारा का काम कर रहा है। इस तरीके से आप छोटे या बड़े होल करके मोटी या पतली किसी भी तरह का झारा बनाकर तैयार कर सकते हैं, पतली या मोटी सुई का इस्तेमाल करके। तो अब आपको झारे की बिल्कुल टेंशन नहीं लेनी है, आप इस ट्रिक से घर पर ही झारा तैयार कर सकते हैं। नॉर्मली जो झारा होता है उससे बैटर बाहर आने लगता है, लेकिन इस ट्रिक से ये बाहर भी नहीं आएगा और अच्छे से आपका काम भी हो जाएगा। तो जब मन करे आपको बूंदी के मोती या मोतीचूर के लड्डू बनाने का, तो आप इस तरह के झारा को बनाएं और घर पे ही इसे तैयार करें। तो अब हम इसकी दूसरी बैच को भी तैयार कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं आपकी बूंदी कितनी बढ़िया बनकर तैयार हुई है, वो भी डेढ़ कप चावल के आटे से, कितनी ही लाइट वेट और क्रिस्पी बनी है। तो मैं यहाँ पे लड्डू किसी तरह की मिठाई नहीं बना रही हूँ, पर जो भी बना रही हूँ हम मार्केट से अक्सर खरीद कर लाते हैं। तो अब इसे हम साइड में रख देते हैं और आगे की तैयारी करते हैं। इसे हमें चाशनी तैयार करनी है। तो चाशनी के लिए मैंने यहाँ कढ़ाई लिया है और इसमें एक से डेढ़ कप चीनी ऐड किया है। आप कटोरी या कप किसी को भी सेट कर सकते हैं। और जितनी चीनी लिया है उसकी आधा मैंने यहाँ पानी ऐड किया है। यहाँ पे इसे मेल्ट करना है, किसी भी तरह का कोई तार हमें तैयार नहीं करना है, बस उतना ही इसे मेल्ट करना है जितना कि चीनी थोड़ा हमारा गाढ़ा हो जाए, एक चाशनी सा तैयार हो जाए। चीनी हमारी मेल्ट हो चुकी है और वो गाढ़ी भी हो गई है। अब इसमें हमें बूंदी को ऐड कर देना है और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। इस समय गैस का फ्लेम मैंने लो कर दिया है और इसे थोड़ी देर के लिए इसी तरह से ढक देना है ताकि इसमें जो चीनी का फ्लेवर वो अच्छे से आ जाए और बूंदी जो है हमारी अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। तो देखिए हमने इसे अच्छे से मिक्स कर दिया है। इसका जो टेक्सचर है वो देखने में कितना ही जूसी दिख रहा है और खाने में भी ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगी। तो जब हम इसे घर पे तैयार कर सकते हैं तो हम इसे मार्केट से क्यों लाएं, आप घर पे ही इसे बनाइए और इन्जॉय कीजिए। अब मैं आप लोग को दिखाती हूँ हमारी बूंदी जो है कितनी सॉफ्ट हुई है। ये देखिए, तो पहले हमारी जो बूंदी थी इसे हमने चावल के आटे से तैयार किया था, इसलिए ये क्रिस्पी थी, लेकिन जैसे ही मैंने इसे चाशनी में ऐड किया है ये सॉफ्ट हो चुका है। ये देखिए इस तरीके से।
तो जब मन करे आप इसे तैयार करिए और इसे घर पे इंजॉय कीजिए। अब मार्केट से क्यों खरीद के लाना जब इसे घर पे ही हम तैयार कर सकते हैं, वो भी डेढ़ कप चावल के आटे से। आप इसे मीठी बूंदी कह सकते हैं, बुनिया कह सकते हैं, आपकी जो इच्छा हो आप इसे कह सकते हैं। ये अक्सर पूजा के पंडाल में या व्रत त्यौहार में बनाए जाते हैं। आपको ज़रूरी नहीं कि ये पूजा में ही बने, आपको जब इच्छा करे आप घर पे खुद से इसे तैयार कर सकते हैं। तो ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप इस रेसिपी को घर पे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मेरी रेसिपी को, मेरे वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको ऐसे वीडियो आगे भी देखने को मिल सके। मिलते हैं एक नए रेसिपी के साथ।